देश में कोरोना एक बार फिर से डराने लगा है। संक्रमित मरीजों और मृतकों की संख्या में भारी बढ़ोतरी हुई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में कोरोना के दो हज़ार एक सौ तिरासी नए मामले सामने आए। इसी दौरान 214 लोगों की मौत हो गई, जो कि देश के लोगों के लिए चिंता का विषय है। हालांकि एक हज़ार नौ सौ पिचासी लोग डिस्चार्ज भी हुए। देश में सक्रिय मरीजों की संख्या की अगर हम बात करें तो ये ग्यारह हज़ार पाँच सौ बयालीस हो गई है। महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक कुल पाँच लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ पैंसठ लोगों की मौत हुई है। वहीं इसी दौरान चार करोड़ पच्चीस लाख दस हज़ार सात सौ तिहत्तर लोग स्वस्थ भी हो गए। वहीं अब तक कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर चार करोड़ तीस लाख चौवालीस हज़ार दो सौ अस्सी है। वहीं आपको बता दें कि कुल वैक्सीनेशन का आंकड़ा एक सौ छियासी करोड़ चौवन लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ पचपन है। राजधानी में कोरोना फिर से पैर पसारने लगा है। इसी कड़ी में बीते 24 घंटे के दौरान कोरोना के 517 नए मामले मिले। इससे पहले 24 फरवरी को पाँच सौ छप्पन नए मरीज और 3 फरवरी को संक्रमण दर चार दशमलव तीन फीसदी रही थी। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक 24 घंटे के दौरान बारह हज़ार दो सौ सत्तर टेस्ट किए गए थे। वहीं दो सौ इकसठ मरीजों ने कोरोना को हराया था। फिलहाल अगर हम बात करें मुंबई की, तो मुंबई में कोरोना संक्रमण के 55 नए मामले सामने आए। बीते 24 घंटे में मुंबई में कोरोना संक्रमण के 55 नए मामले सामने आए और कोई मौत नहीं हुई। ग्रेटर नोएडा के नगर निगम ने स्वास्थ्य जानकारी दी। हालांकि इस दौरान 35 मरीज भी ठीक हुए। फिलहाल बात करेंगे हम जनपद सहारनपुर की, तो आपको बता दें जनपद सहारनपुर फिलहाल पूरी तरह से कोरोना से मुक्त है। इसलिए आप लोग सभी अभी भी सावधानी बरतते रहें, वैक्सीन ज़रूर लगवाएं, वैक्सीन के साथ साथ बूस्टर डोज भी अवश्य लगवाएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर LATEST UPDATE सबसे पहले आप तक पहुंचे।